हेलो एब्रिवन आज मैं लाई हूँ कुछ ऐसे हैक्स के आडिया जिससे करने से आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा और फायदे भी बहुत मिलने वाले हैं और करना भी इजी है घर में ही सारी चीजे पड़ी रहती हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला है कि हमें इस तरह से बरब चाहिए और इसे दोनों हातों पर रख लेंगे और मुठी को बंद करना है और खोलना है यह प्रोसेस हमें करीब एक मिनट के लिए करना है इसे करने से यह फायदा होगा कि अगर आपके सर में धर्द है माइग्रेन है अगर आपको बार हाद तक रहात मिलेगी गारेंटी है मेरी हाँ लेकिन यहां पर ध्यान रखेगा कि अगर आपको खाशी जुखाम सल्दी है और आप यह है कर रहे हैं तो आप करिएगा तो सल्दी जुखाम होने पर नहीं करना है एक मिनट के लिए ही इस तरह से जब बरब हमारे हाद के रह ये पतले वाले अक्सर क्या होता है कभी अचानक से हमें कहीं जाना होता है तो हमारे पास मैचिंग-चूडियां नहीं होती हैं उस ताइम हं अर्जेंट में कहां से लायें तो इस तरह से आप रवरड़वैंड यूज करके मैचिंग सेट लगा सकते हो तो बेख़े इस बहुत यूज होता है तो मैंचिंग का आपको घर में इजली मिल भी जाएगा बस इस तरह से कर लेंगे और मैं इसे आपको पहना पहन की भी देखाऊंगी बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड मैं तो यह है ट्राइ करती हूं आप भी एक बर जरूर करना आपको कौन सा है अच्छा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताईएगा तो देखिए हमारा बैं अच्छान भी नहीं प्राइगा फ्रेंड तो एक बार जरूर ट्राइग करना है कि नेक्स्ट अब हम चलते हैं थर्ड है के तरफ इस तरह से मैंने सेप्टी पिन लिया है अकसर लहंगा हो या दुपट्टा हो जब हम पीन लगाते हैं तो दुपट्टा साडी या पीन अच्छा जाते हैं उसके धागे इस तरह से आप छोटा सा कागस डाल के पिनी यूज करिए आपका कपड़ा कभी नहीं फटेगा और इसली निकल भी जाएगा फूर्थ है कि जो फैन होता है कि इसमें बहुत सारा तेल लग जाता है जिसे साप करने में बहुत प्राब्लम होती है हम पानी से भी करते हैं तो नहीं हो पाता है इस तरह से आप कोई साभी पावडर लेके पहले उस पर छिड़क दो और इस तरह से कॉटन कपड़े से पोस पावडर तेल शोकता है तरह से में कटोरी में इसे पहले पावडर को निकाल लोंगी और इसमें कपड़े में लगा के साब कर लोंगी एक हाथ से मैं मुबाइल पकड़ी हूं और एक हाथ से मैं क्लीन कर रही हूं थोड़ा सा वीडियो इधर उगर हिल रहा है तो भी मैं क्लीन करके आपको दिखाते हूं तो देखिए यह हो चुका है आप्टर वीफोर इक्सर में आप दे सकते हो कितना फर्क है तो जो भी एक पाउडर छिड़क के आप उसे क्लीन कर सकते हो इधरी निकल जाता है तो आपको कौन सा हैक मेरा पसंद आए कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर थोड़ी सी भी आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल